जब शनिदेव की ढैया का अंतिम सिरा सामने हो, जनवरी 2020 से जो संघर्ष चले, कार्यों में कई बार रुकावट देखी, उसे बाहर निकलकर जीवन जब एक नई उजास दे रहा हो, तो हम अपने कार्यों को किस तरह से आगे बढ़ाएं, ये सारी चर्चा नवंबर 2022 के मासिक राशिफल के माध्यम से हम मिथुन राशि के जातकों के लिए लेकर उपस्थित हुए हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरी व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं। द्वितीय प्रकाश ग्रह चंद्रमा का प्रभाव मिथुन राशि स्थान में स्पष्ट रूपेण 11 तारीख की शाम एवं 12 एवं 13 तारीख को यहाँ मिथुन राशि स्थान में रहेगा। तो वहीं पर सूर्यदेव की स्थितियां नीचस्थ राशि स्थान में रहेंगी 16 नवंबर 2022 तक। उसके बाद सूर्यदेव वृश्चिक राशि स्थान में, केतु जहां तुला में, तो वहीं राहु की स्थितियां लाभ भाव के साथ में लगातार चल रही हैं। शुक्र यहाँ 11 नवंबर 2022 के बाद से स्वराशि स्थान से बाहर निकलकर मंगल राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे। तो वहीं जो बुध की स्थितियां हैं वो यहाँ 13 नवंबर के बाद से वृश्चिक राशि स्थान में रहेंगी। गौर कीजिएगा कि जो मंगल का आधार है ये वक्री चलते हुए ही मिथुन से निकलकर 13 नवंबर 2022 के साथ वृषभ राशि स्थान में प्रवेश कर जाएगा। शुक्र के राशि स्थान में मंगल एवं मंगल के राशि स्थान में शुक्र, ये दोनों ही ग्रहीय व्यवस्थाओं का अद्भुत परिवर्तन है जो षष्ठ और द्वादश भाव के माध्यम से सामने निकल कर आ रहा है। लक्ष्मी नारायण योग भी बनेगा। सूर्य देव की स्थितियां भी यहाँ जल्दी ही 16 नवंबर के अंतराल के साथ में प्रवेश कर जाएंगी। जल्दी ही का अर्थ यहाँ ये है कि जब ये ग्रही व्यवस्थाएं परिवर्तित हो रही है और सूर्यदेव भी जब वृश्चिक में ही आ जाएं तो यहाँ पर योगा योग के माध्यम से स्पष्ट रूपेण एक बेहतर आधार बनता है, क्योंकि ग्रहण दोष से सूर्यदेव की स्थितियां बाहर निकलने वाली होंगी और साथ ही साथ में यहाँ पुनः बुधादित्य योग भी बनता हुआ प्रतीत होगा। अष्टमेश होकर शनिदेव अष्टम भाव में ही, इसी वजह से हमने कहा भी था कि ढैया का अंतिम सिरा चल रहा है, शनिदेव मार्गी भी हो चुके हैं। तो वहीं पर जो देवगुरु बृहस्पति का आधार है वो दशमेश होकर दशम भाव के साथ में रहने वाला होगा। एवं देवगुरु बृहस्पति 24 नवंबर 2022 से मार्गी हो जाएंगे। शनिदेव का आधार भी मार्गी एवं अब देवगुरु बृहस्पति का क्रमबद्ध स्तर भी मार्गी। ये आजीविका के माध्यम से एक बहुत बेहतर फोल्ड कहा जा सकता है। और वहीं यदि हम लाभ भाव की चर्चा करते हैं तो राहु यहाँ पुण्य फलों का उदय करते हुए, मंगल की स्थितियां परिवर्तन में, परंतु कहीं ना कहीं थोड़े बहुत रिएक्टिव बेसिस को बनाते हुए है।
हम चर्चा की शुरुआत करते हैं यहाँ प्रथमतया प्रथम भाव के साथ में ही। जो बुध की स्थितियां हैं वो शुरुआती तौर पर जब पंचम भाव में रहने वाली होगी तो जो शेयर मार्केट संबंधी निवेश है जड़त्व दोष बना रहेगा। इसी वजह से अपने थॉट प्रोसेस में कोई भी एडामेंट बेस नहीं लेकर आए, हम ही सही हैं कि प्रवृत्तियों से दूर रहें। फाइनेंशियल बेसिस और जैसा स्टॉक मार्केट के बारे में हमने चर्चा की, बुध की स्थितियां अत्यंत प्रभावी है। दूसरा महत्वपूर्ण आधार यह भी है कि जब बुध यहाँ तेरह नवंबर के बाद से वृश्चिक राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे तो शत्रु ग्रह मंगल से दृष्टिगोचर होंगे। इसी वजह से जो कई बार ओवर थिंकिंग की पोजीशंस आती है वो भी रह सकती है। कोई इंटरव्यू सामने आया, कोई मीटिंग सामने आई, या कोई बिजनेस का नया ऑफर सामने आया और उसके चांसेस भी हैं। अब ऑफर आया, डैया चल रही है, ज्योतिषी गणित के आधार पर आप स्वयं के यथार्थ के जीवन को भी देखते हैं। अब वहां से कंफ्यूजन निकल कर आए, जाएं या नहीं जाएं, क्या करें, और रुक जाना बेहतर है। इसी विचार के साथ, इसी उधेड़बुन के साथ व्यक्ति अवसर गंवा बैठता है। इस महीने ऐसी प्रवृत्तियों से पूरे तरीके से संभलें, ये करबद्ध आपसे निवेदन यहाँ पर है। वहीं हम बढ़ते हैं द्वितीय भावस्थ आधार की ओर। देव गुरु बृहस्पति एवं शनिदेव की स्थितियां यहाँ धन भाव को देख रही है। गौर कीजिएगा कि जो एग्जिस्टिंग बेस पर बिजनेस चल रहा है उसके साथ में तेरह नवंबर एवं चौबीस नवंबर के बाद बड़े निर्णय लेने की तरफ यदि आप जाते हैं और उसमें भी जो आपकी कन्विंसिंग पावर है वो जब और ज्यादा सपोर्टिव बेस को जनरेट कर रही हो तो फिर रुकने की जरूरत नहीं है। पारिवारिक जनों के साथ में जो आपका व्यवहारिक चिंतन है वो स्पष्ट तौर पर मृदुभाषिता को लिए वो है, और ये भी अद्भुत ताकत का समागम आपके साथ में बना रहने वाला होगा। इस स्पष्टता को भी अपने साथ में रखिएगा। और वहीं आपकी जो यहाँ रुपए पैसे की लंबे समय से अटकी हुई स्थितियां थी व्यापारिक जीवन में, जो एक रोटेशन की भाषा कही जाती है कि वो आ ही नहीं पा रहा है, कैसे व्यापार को आगे बढ़ाएं, वो ताकत यहाँ आपको मिल सकती है। हालांकि पराक्रम की स्थितियां यहाँ पर कमजोर है, ये जरूर मानते हैं। सोलह नवंबर दो हज़ार बाईस तक जो एक इंटरनल रिफ्लेक्शन का बेस प्रत्येक सुबह जो साथ में निकल कर आने वाला होता है या प्रत्येक कामकाज की शुरुआत में निकल कर आने वाला होता है, यहाँ ग्रहण दोष भी सूर्यदेव के साथ रहेगा। सूर्यदेव का आधार भी नीचस्थ, भले ही तीन ग्यारह का संबंध जब भी सूर्यदेव अपने नीचस्थ राशि स्थान के साथ में होते हैं तो बनता है, परंतु एक ताकत यहाँ निकल कर आती है कि लंबे समय से आप किसी भी बेसिस पर एक्टिव होना चाह रहे थे, either in the terms of business और whether in the terms of your job professional approach. ऐसी स्थितियों के साथ में जो यहां पराक्रमेश का आधार सोलह नवंबर के बाद से मंगल के राशि स्थान में रहेगा, बुधादित्य योग यहां पर निर्मित होता है और उसी के साथ में व्यक्ति पुरजोर तरीके से इस बात को अपने साथ में लेकर चले कि जो आप यहां अपने पराक्रम की वजह से शुरुआती स्तर पर डिस्टर्बेंसेस को फील करेंगे, जो डाउट फील करेंगे, वो डाउट धीरे-धीरे हटते चले जाएंगे। भाइयों एवं दोस्तों के साथ संबंधों में यहाँ कहीं ना कहीं निर्बलता आपके लिए अभी भी बनी हुई है, उससे इनकार नहीं करते। और राहु का ये आधार भी व्यक्ति को विचलित करने के लिए कई बार काफी होता है। सेल्फ डाउट यहाँ डिस्टर्ब कर सकते हैं। पुनः निवेदन कि उनसे आप सावधान रहें। यात्राओं के साथ स्वास्थ्य का और जिस व्यक्ति से मिलने जा रहे हैं उसके साथ अप्रोच का प्रिसाइज पोजीशन के साथ में ख्याल रखें। उससे मिलना हो रहा है या नहीं, सिर्फ वेग अप्रोच में तो हम कहीं नहीं जा रहे हैं, ये ख्याल रखना होगा। वहीं चतुर्थ भाव कमीशन संबंधी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है, मध्यस्थ की भूमिका के साथ में आपका जीविकोपार्जन यदि चलता है, वहां पर यह अनूठी ताकत आपके लिए शुरुआती तौर पर बनी रहेगी। जब चतुर्थेश पंचम भावस्थ स्थितियों के साथ में अपने आधार को यहां निक्षेपित कर रहे होंगे। ये स्पष्टता भी अपने लिए आप बनाकर रखने का प्रयास कीजिएगा कि यहाँ जो आप गृह निर्माण संबंधी कामकाज में आगे बढ़ चुके हैं, लगता है कि निर्णय गलत ले लिया और रुपए पैसे की व्यवस्थाएं कहां से होंगी, गणपति उपासना के साथ जीवन को जोड़िएगा, ये डाउट हटते चले जाएंगे। और वो भी आप देखें कि आप जो पैतृक संपत्ति संबंधी विवाद से जूझ रहे थे वहां पर भी रिलीफ आपको मिलने वाली हो सकती है। ये भी एक पॉजिटिव अप्रोच यहां रहने वाली। हालांकि वाहन संबंधी कामकाज में निर्णय में इस महीने थोड़ी सी सावधानी बरतें। बढ़ते हैं पंचम की ओर। आप ये देखिएगा कि जो शुक्र की स्थितियां शुरुआती तौर पर पंचमेश होकर पंचम भाव में रहेगी, शेयर मार्केट में इंट्यूशन का बेस आपके साथ बना रहेगा। साथ ही साथ में एजुकेशन में डिस्ट्रक्शन के पूरे पूरे बेसिस सामने निकल कर आ सकते हैं। ये ही वो अंतराल है जहां रिलेशन की फैसिनेशन भी आपका लगातार स्वागत करते हुए प्रतीत होगी। वजह इसके पीछे यह है कि जब मंगल का आधार यहाँ एक तरह से द्वादश के साथ में रहने वाला होगा लाभेश होकर, और वहां से भी जो मंगल की दृष्टि वो एक तरह से राजा के राशि स्थान पर रहेगी, और जो ये क्रमबद्ध तरीका षष्ठ और सप्तम पर भी मंगल का बना रहेगा, ये ऐसे डिस्टर्बेंसेस को कई बार देने वाला एक बेस बन जाता है। इसी वजह से वहां से आप थोड़ा सा संभलें, जल्दबाजी के साथ में निर्णय नहीं लें, परंतु रिलेशन फैसिनेट तो करने वाले रहेंगे। संतान पक्ष के साथ में यदि उनका कोई व्यापारिक निर्णय लेना है, उनके साथ कोई रुपया पैसा इन्फ्यूज करना है, सब्र रखने की जरूरत है, तेजी के साथ में निर्णय लेने से बचिएगा। क्षमताएं यहां धोखा दे सकती है। आदित्य हृदयम के पाठ के साथ 1 से 16 नवंबर के मध्य निर्णायक कार्यों की ओर आप जाते हैं तो ज्यादा अच्छा कहा जाएगा।
वहीं पर आप एजुकेशन के किसी भी फील्ड स्पेसिफिक के साथ में अपना रोजगार चलाते हैं, बड़े चेंजेस से इस महीने संभलें। यात्रा बढ़ाते हैं षष्ठ भाव की ओर। जो फाइनेंशियल बर्डन बढ़े हुए थे उसमें और बढ़ोतरी नहीं होने पाई, ध्यान रखिएगा। शुक्र जैसे ही यहाँ षष्ठ में प्रवेश करते हैं, वो व्यक्ति पर्सनल लग्जरी पर बहुत ज़्यादा गौर करता है। साथ ही साथ में उसे ये लगता है कि बिजनेस में एक्सपांशन के लिए सबसे पहले प्रेजेंटेशन की रिक्वायरमेंट है, चमक दमक की आवश्यकता है, नई वस्तुओं को यहाँ पर साथ जोड़ने की ज़रूरत है। और वहीं से व्यक्ति एक तरह से आर्थिक भार की स्थितियां स्वयं के लिए और ज़्यादा बढ़ाता चला जाता है। उससे इस महीने पूर्ण रूपेण संभलने का प्रयास ज़रूर करें, ये एक निवेदन है आपसे। और दूसरे आधार पर आप इस बात पर भी गौर करते चले जाइएगा कि कहीं न कहीं इस समय विशेष के साथ में चलते हुए आपके लिए यहाँ थायराइड से संबंधित स्थितियाँ और कहीं ना कहीं डायबिटीज़ से संबंधित रोग डिस्टर्ब करने वाले हो सकते हैं। यही वो क्रम है जहाँ शत्रुवत आधार भी वाणी की वजह से हावी हो सकते हैं। रिएक्शन के साथ कोई भी बात कही और उसके रिफ्लेक्शन नेगेटिव आए, ये प्रवृत्तियों से इस महीने बचें। अब बढ़ते हैं हम सप्तम भाव की ओर। ये देखें कि सप्तम भाव के अधिपति जो बृहस्पति स्वयं है वो दशम भाव में है। वैसे भी मिथुन राशि के जातकों के लिए बृहस्पति एक तरह से बाधक अधिपति हो जाते हैं, परंतु यहाँ एक तरह से स्वग्रही स्थितियों में और 24 नवंबर के बाद मार्गी भी हो जाएंगे। इसी वजह से ये स्पष्ट रखने की जरूरत रहेगी कि व्यापारिक जीवन के अंदर आपकी ताकत देखते ही बनती है। एक पॉजिटिव नोट के साथ में जो पोजीशन चलनी चाहिए, जो एक आधार चलना चाहिए, वो भी आपके साथ में यहाँ क्रमबद्ध तरीके से बना रहेगा। और ये स्पष्टता अपने भीतर तक बनाकर रखिएगा कि जो यहाँ गृहस्थ पक्ष के साथ आप किसी भी कामकाज की शुरुआत करना चाहते हैं, वहां पर भी बेटर नोट आपके लिए बने हुए हैं। इस बात से घबराने की आवश्यकता नहीं कि डैया का क्रम चल रहा है, क्या होगा कैसे होगा, व्यवस्थित हैं आप। हैंडीक्राफ्ट संबंधी कामकाज में भी नए निर्णय लिए जा सकते हैं। जॉब से बिजनेस की ओर बढ़ चुके हैं और जॉब पैरेलल बेसिस पर चल रही है, वहां से अब आप मुक्त होना चाहते हैं, तब भी थोड़ा सा इस महीने रुका जा सकता है। और स्थितियों को जैसे सार संभाल करके व्यक्ति चलता है, उस एक प्रवृत्ति के साथ में चलने की पूरी पूरी जरूरत आपको रहने वाली होगी। तो वहीं बढ़ते हैं अष्टम भाव की ओर। हिडन प्रॉब्लम्स अभी भी सामने आ रही है, परंतु अपना सॉल्यूशन बना रही है। मेटल संबंधी कामकाज में पॉजिटिव प्रोस्पेक्ट्स आपके लिए बने हुए हैं। विदेश संबंधी कार्यों में अब किए गए प्रयास आपके जीवन को एक नई उजास देते चले जा रहे हैं। ये स्पष्टता, ये मूल मंत्र भी आप अपने भीतर तक लगातार बनाकर रखिएगा। हालांकि एक बात जरूर है कि जो आप रिसर्च संबंधी एजुकेशन में है, 17 जनवरी तक जद्दोजहद करनी पड़ सकती है। हम 17 जनवरी 2023 की चर्चा कर रहे हैं। इन 2 से 3 महीनों तक अभी भी जद्दोजहद कर सकती है। नवंबर में तो वो है ही, इसके अलावा भी आगे का क्रम लगभग 1.5 महीने तक वो ही साथ में बना हुआ है।
हम बढ़ते हैं भाग्य भाव की ओर। भाग्येश स्वयं से अभी भी द्वादश, परंतु आध्यात्मिक चिंतन बना हुआ, शनिदेव की तीसरी दृष्टि देवगुरु बृहस्पति के राशि स्थान पर, इसी वजह से वो एक जो आधार होता है मन के भीतर की स्पष्टता का, वो साथ में रहने वाला होगा। हायर एजुकेशन के साथ में बड़े डिसीजन से थोड़ा सा और रुकने का अभी भी प्रयास अपने साथ में आप रखते चले जाइएगा और ये क्रम भी गौर में लेकर आने की ज़रूरत आपके लिए रहेगी कि जो भाग्य भाव का आधार अष्टम में है एवं शनिदेव तीसरी दृष्टि से पुनः या कर्म भाव को देख रहे हैं, जो भी निर्णायक मौके होते हैं उसमें आलस्य घर करने वाला नहीं हो, ये आप ख्याल जरूर रखें। इस एक बात को अपनाकर जरूर चलें। वहीं पर चर्चा करते हैं दशम भाव की। दशमेश होकर देवगुरु बृहस्पति दशम भाव के साथ में ही निरंतर तौर पर गतिमान। जो भी चेंजेस आप यहाँ पर लेंगे उसमें एक से दो महीनों के साथ कोई भी एक्सपेक्टेशन नहीं रखें। ये तय मानकर खुद के लिए चलें कि जो बड़ा परिवर्तन यहाँ आ रहा है वो संघर्ष की प्रतिध्वनि लेकर आ रहा है। यदि पदमान मिल रहा है तो कामकाज का भी वो ही प्रेशर मिल रहा है। यदि आर्थिक लाभ मिल रहा है तो एक्सपेक्टेशन भी उसी लेवल की, उसके लिए प्रिपेयर रखें खुद को, और वहीं से आप खुद के लिए चेंजेस भी देख पाएंगे। प्रबंधन संबंधी कामकाज में 24 नवंबर के बाद तीव्रता, पिता के स्वास्थ्य को लेकर भी 24 नवंबर 2022 के बाद काफी हद तक रिलीफ आ सकती है। और वहीं अनएक्सपेक्टेड पोजीशन के साथ में कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी परिवार की ओर से मिलती है या फिर कामकाजी जीवन में मिलती है, हम ही हैं जो उसको संभालने के लिए तत्पर रहेंगे। इस एक बात को मन के भीतर बारंबार आप दोहराते हुए आगे बढ़िएगा, ये एक निवेदन है आपसे। हम बढ़ते हैं लाभ भाव की ओर। पुण्य फलों का उदय अभी भी निरंतर है। जहां पर भी आपने श्रेष्ठ कर्म की स्थितियां पिछले 3 से 4 महीनों में दर्शाई थी, जहां निस्वार्थ भाव था, उसके जो रिफ्लेक्शन रिलेशन के बेसिस पर निकलकर सामने आने चाहिए, वो तीव्र आभा भी आपके साथ लगातार यहां पर बनी रहने वाली होगी। इससे हम कहीं पर भी इनकार नहीं करते हैं। इंट्यूशन का बेस भी एक अलग तरीके की पॉजिटिविटी आपके साथ में लेकर लगातार चलता चला जा रहा है। कोई भी दुविधा के सिर अंकित नहीं। नर्व्स को रिलेट करते हुए इश्यूज से भी खुद को डिस्टर्ब करने से पूरे तरीके से आप बचने वाले जरूर रहें, ये भी एक स्पष्टता माने। द्वादश की ओर बढ़ते हैं। आप ये देखिएगा कि यहाँ रक्त संबंधी विकारों से सावधान रहें। कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में इस महीने भी और 17 जनवरी तक अभी भी थोड़ी सी सावधानी रखें। हालांकि डिसीजन में धीरे धीरे पॉजिटिविटी आती चली जा रही है, परंतु फिर भी खुद की सार संभाल लगातार साथ में रखने की पूरी पूरी ज़रूरत है। आईटी फील्ड के साथ जुड़े हुए महानुभावों के लिए विदेश संबंधी अवसर प्रतिध्वनित होने वाले हो सकते हैं, इस एक बात पर भी आप गौर करें। तो ये था मिथुन राशि के जातकों के लिए नवंबर 2022 का मासिक राशिफल। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।